Hello students, welcome again to my channel. कक्षा आठ के विद्यार्थियों का ये लास्ट चैप्टर है, पाठ सोलह, संख्याओं केसाथखेलना। इससे पहले के सभी लेक्चर जो कि उड़ान कार्यपुस्तिका के चरण दो के थे वो मैंने सारे सॉल्व करा दिए हैं और आपको मेरे चैनल पर सिर्फ प्लेलिस्ट में जाना है और प्लेलिस्ट में आप अपनी क्लास का नाम देखोगे और उड़ान देखोगे और सारे चैप्टर्स आपको वहाँ मिल जाएंगे। और मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए अब हम शुरू करते हैं। संख्याओंकेसाथखेलना है तो हम भी खेलते हैं, बड़ा ही आसान सा टॉपिक है, लेकिन उसके लिए आपको कुछ बातों का पता होना चाहिए। वो है डिविजिबिलिटी रूल्स, यानी विभाज्यता के नियम। कि कोई भी स-, ये कहता है दी गई सारणी को पूरा करो। तुम्हें क्या सीखना है, कोई संख्या दो से कब भाग होती है, तीन से, चार से, पाँच से, छः, आठ, नौ, दस और ग्यारह से। मैं जल्दी से डिविजिबिलिटी रूल आपको बता देती हूँ। कोई भी संख्या दो से तब भाग होगी जब उसकी इकाई का अंक सम हो या द-, जीरो हो। जब उसकी इकाई के स्थान पर जीरो, दो, चार, छः, आठ हो, जैसे बारह, बाईस, तीन सौ चौबीस एटसेट्रा। ठीक है, कोई संख्या तीन से जब भाग होगी जब उसके अंकों का योग तीन से भाग होता है, जैसे एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन के अंकों को जोड़ लीजिए तो पाँच और तीन आठ और एक नौ, नौ तीन से भाग हो रहा है, इसलिए एक सौ तिरपन भी तीन से भाग होगा। आगे चलते हैं, कोई संख्या चार से जब भाग होगी जब उसके अंतिम दो अंक चार से भाग होंगे, जैसे दो सौ चौंसठ ले लिया, चार से चेक करना है, चौंसठ को चेक करो, चौंसठ चार से भाग होता है इसलिए दो सौ चौंसठ भी होगा। पाँच से कोई संख्या तब भाग होगी जब उसका इकाई का अंक या तो जीरो हो या पाँच हो। छः से कोई संख्या तब भाग होगी जब वो दो और तीन दोनों से ही भाग होती हो। आगे बढ़ते हैं, आठ से कोई संख्या तब भाग होगी जब उसके अंतिम तीन अंक आठ से भाग हो, जैसे तीन हज़ार पाँच सौ बारह। अब इसको आठ से मत भाग करो, अंतिम तीन अंकों को देख लो, ये हो जाएगा पाँच सौ बारह आठ से भाग, तो पैंतीस सौ बारह भी आठ से भाग हो जाएगा। नौ का डिविजिबिलिटी रूल बिल्कुल तीन की तरह होता है, जिस संख्या के अंकों का योग सात सौ उनतीस है, अंकों को जोड़ो, सात और दो नौ और नौ अट्ठारह, ये नौ से भाग हो रहा है तो ये संख्या भी नौ से भाग होगी। और ग्यारह को आपने बड़े ध्यान से समझना है। ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, मान लो मैंने कोई संख्या ले ली तेरह सौ इकतीस, तो इसके समस्थान देखने हैं और विषम स्थान। विषम स्थान देखो इकाई का और सैकड़े का, ये दोनों अंक ले लिए, तीन जमा एक चार आ गया। और अब इसका तुम ले लो भाई दहाई का और हजार का अंक, वो भी एक जमा तीन है चार आ गया, और दोनों को घटा दो, चार में से चार घटाया तो जीरो आ गया। बात को समझना, कोई भी बड़ी से बड़ी संख्या दे रखी हो, उसका इकाई का, सैकड़े का, दस हज़ार का, यानी पहले, तीसरे, पाँचवें, सातवें नंबर पर आने वाले सभी अंकों को जोड़कर एक तरफ लिख लो। दूसरे, चौथे, छठे, आठवें नंबर पर आने वाले अंकों को जोड़कर एक तरफ लिख लो और दोनों को फिर आपस में घटा दो। यदि अंतर जीरो है या ग्यारह के पहाड़े में आ रहा है तो दी गई संख्या भी पूरी पूरी ग्यारह से भाग हो जाएगी। तो अब यही बस इसमें पूरा निचोड़ है कि यहाँ पर आपको इस तरफ तो दे रखी है संख्या और ये पूछा है कि किस किस से भाग हो रही है। सबसे पहले ले लो भाई 630, दो से भाग हो रहा है, हाँ हो रहा है क्योंकि पीछे जीरो है। तीन से हो रहा है क्योंकि तीस तीन से भाग हो रहा है। चार से हो रहा है, नहीं हो रहा क्योंकि अंतिम दो अंक भाई 630 के अंतिम दो अंक चार से भाग नहीं हो रहे, तो ये संख्या चार से भाग नहीं होगी। पाँच से हो रही है क्योंकि इसके पीछे जीरो आ रहा है। छः से हो रही है, क्यों? क्योंकि ये संख्या दो से भी हो रही है और तीन से भी, तो छः से ज़रूर होएगी। आठ से नहीं हो रही क्योंकि 630 भाई अंतिम तीन अंक, अब इसको आपको आठ से भाग करना पड़ेगा जो कि नहीं हो रही, ठीक है। नौ से हो रही है क्योंकि संख्या के अंक हैं छः जमा तीन जमा जीरो जो कि नौ से भाग हो रहे हैं, तो संख्या दस से तो हो ही रही है क्योंकि पीछे जीरो आ रहा है। ग्यारह से चेक करो, ग्यारह से चेक करने के लिए पहला और तीसरे स्थान पे आया छः, बीच में आया तीन, छः में से तीन गया तीन जो कि ग्यारह के पहाड़े में नहीं आ रहा, इसलिए छः सौ तीस भी ग्यारह से भाग नहीं होगा। आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। अब मैं इनको फटाफट चेक करके जा करके आपको बताती जाती हूँ। पाँच सौ बहत्तर को बताना, पीछे दो आ रहा है, बिल्कुल भाग होएगा दो से, हाँ होएगा। तीन से तीन के लिए क्या करो, पाँच सौ बहत्तर के अंकों को जोड़ दो, पाँच जमा सात जमा दो, सात और पाँच बारह, ध्यान से सुनना मेरी बात को, और बारह और दो चौदह, चौदह तीन के पहाड़े में आ रहा है नहीं, तो ये संख्या तीन से भाग नहीं होगी। और इसको नौ से भी सात के साथ चेक कर लो, ये जोड़ तीन से नौ से भाग हो रहा है नहीं, तो ये संख्या भी नौ से भाग नहीं होगी। और देख लो फटाफट, इसके पीछे पाँच या जीरो आ रहा है नहीं, तो ये पाँच से भी भाग नहीं होगी। इसके पीछे जीरो नहीं आ रहा तो ये दस से भी भाग नहीं होगी। और आगे चलो, अब ये संख्या दो से तो हो रही है लेकिन तीन से नहीं हो रही, तो छः से भी भाग नहीं होगी। चार के लिए इसके अंतिम दो अंक देखने पड़ेंगे जो कि बहत्तर है, और बहत्तर अठारह चौक बहत्तर चार के पहाड़े में आता है, इसलिए यह संख्या चार से भाग हो जाएगी। अब आठ के लिए आपको इसको भाग करके देखना पड़ेगा पूरे को, पाँच सौ बहत्तर को, तो आठ सात छप्पन नहीं हो रही, तो ये आठ से भाग नहीं हो रही। और अब बच जाता है ग्यारह, तो ग्यारह के लिए आपने पाँच सौ बहत्तर में इन दोनों को जोड़ना है, पाँच और दो कितना आया सात, और सात में से बीच का अंक घटाया सात, जीरो यानी ग्यारह से भाग हो रहा है, तो हाँ ये ग्यारह से भाग हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं बेटा, बारह सौ अट्ठावन बिल्कुल दो से भाग हो रहा है। हाँ हाँ के लिए मैं या वाई लगा रही हूँ यानी यस, नहीं के लिए मैं नो लगा दूंगी, आप कर लेना। अब मेरी बात सुनो, तीन के लिए इनको जोड़ दो, दो और एक तीन, पाँच और तीन आठ और आठ सोलह, तो ये नहीं हो रहा। जो तीन से भाग नहीं हो रहा भाई देखो ना, एक का, दो का, पाँच का और आठ का, इसके जो अंकों का जोड़ है वो सोलह आ रहा है। हाँ, आठ सोलह, सोलह तीन के पहाड़े में नहीं आता तो ये तीन से भी भाग नहीं होगा, और सोलह नौ के पहाड़े में भी नहीं आता तो नौ से भी नहीं होगा। इसके पीछे जीरो या पाँच नहीं है तो ये पाँच से भी भाग नहीं होगा, पीछे जीरो नहीं है तो दस से भी भाग नहीं होगा। अब ये दो से हो रहा है लेकिन तीन से नहीं हो रहा तो छः से भाग नहीं होगा। अब बच गया चार, आठ और ग्यारह। चार के लिए बारह सौ अट्ठावन के अंतिम दो अंक देखने हैं, अट्ठावन चार के पहाड़े में नहीं आता इसलिए यह चार से भी भाग नहीं होगा। अंतिम तीन अंक देख लो, दो सौ अट्ठावन, अगर अंतिम तीन अंक आठ से भाग हो रहे हैं, आठ तिया चौबीस, अट्ठारह नहीं हो रहा तो ये आठ से भी भाग नहीं होगा। बच गया ग्यारह, ग्यारह के लिए बारह सौ अट्ठावन के पहले तो इकाई के और पहला और तीसरा अंक देखो, आठ और दो है, उनका जोड़ आ रहा है दस। और भाई मैं पिंक कलर ले लूँ, ये है पाँच और एक छः, दस में से छः गए चार, चार ग्यारह के पहाड़े में नहीं आता तो ये संख्या भी ग्यारह से भाग नहीं हो रही। कितनी जल्दी हमने सारा चेक कर लिया है। अब मुझे इसको थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा तो आप समझ जाना कि दो तीन चार पाँच के लिए हम बारी बारी से यहाँ पर चल रहे हैं। अब हम चलते हैं आगे। पाँच हज़ार चार सौ पैंतालीस दो से बिल्कुल भी भाग नहीं होगा। पाँच हज़ार चार सौ पैंतालीस में इकाई का अंक पाँच है, नहीं होगा। तीन से करने के लिए पाँच जमा चार जमा चार जमा पाँच, चेक करो, पाँच और पाँच दस और चार चौदह और चार अट्ठारह, अठारह तीन के पहाड़े में आता है इसलिए यह संख्या तीन से भाग हो जाएगी, और अट्ठारह नौ के पहाड़े में भी आता है इसलिए यह संख्या नौ से भी भाग हो जाएगी। आगे बढ़ूँ अब मैं, इसको मैं थोड़ा थोड़ा साफ भी करती हुई चलती हूँ स्क्रीन को बीच में, क्योंकि नहीं तो मुझे स्क्रीन छोटा पड़ जाएगा। ठीक है, आपको डिविजिबिलिटी रूल याद करने बहुत ज़रूरी हैं। दो हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार से भाग नहीं होगा क्योंकि पीछे पैंतालीस आ रहा और पैंतालीस चार के पहाड़े में नहीं आता तो नौ, और ये आठ से भी नहीं होगा क्योंकि विषम संख्या है, साफ बात है। पाँच से हो जाएगा क्योंकि पीछे पैंतालीस है, पाँच है। आ, ये ग्यारह था, ये ग्यारह था, ये दस था। थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया है, थोड़ा सा मैंने, क्योंकि ऊपर से दिख नहीं रहा। ठीक है, अब देखो लास्ट वाला है, एक मिनट पेन को थोड़ा और पतला कर लेते हैं। लास्ट वाला है ग्यारह का, ये है ग्यारह का, ठीक है, ये है दस का, ये है नौ का, तो नौ से भाग हो रहा है ये, यस। दस से भाग नहीं हो रहा है ये, आठ से भाग नहीं हो रहा है ये, और छः से भी नहीं होगा। बच गया ग्यारह, पाँच चार चार पाँच। पहला और तीसरे स्थान का जोड़ नौ है, सुन लो मेरी बात को, हल्का सा बड़ा कर लेते हैं। और दूसरे और चौथे स्थान का जोड़ भी नौ है, नौ में से नौ घटाया जीरो, जीरो ग्यारह से भाग होता है, इसलिए यह संख्या ग्यारह से भाग हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, तीन संख्याएं और रह जाती हैं हमारी। इक्कीस हज़ार चौरासी, थोड़ा सा तो पेन को मुझे एनलार्ज करना पड़ेगा, ज़्यादा पतला हो गया। इक्कीस हज़ार चौरासी, ठीक है भाई। अब देखो इक्कीस हज़ार चौरासी को हमने चेक करना है दो के लिए, बिल्कुल हो जाएगा भाई दो से भाग, क्यों नहीं हो जाएगा, पीछे इकाई का अंक चार है तो दो से भाग हो जाएगा। यस। तीन से चेक करो, इसके अंक जोड़ दो, दो जमा एक जमा जीरो जमा आठ जमा चार, दो और एक तीन, आठ और तीन ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह तीन के पहाड़े में आता है, तो ये संख्या तीन से तो भाग हो जाएगी लेकिन नौ से नहीं होगी। सुन लो मेरी बात, ये ग्यारह है, ये दस है, ये नौ है, तो ये नौ से भाग नहीं होगी। आगे बढ़ूँ अब मैं, आगे बढ़ने के लिए हम अपने स्क्रीन को एक बार फिर से क्लीन कर लेते हैं भाई, है ना, जल्दी से क्लीन कर लेते हैं, पेंसिल के साइज को छोटा कर लेते हैं, थोड़ा सा अपना कलर चेंज कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। अब देखो ज़रा तुम, दो आ गया, ये दो आ गया, ये तीन आ गया, चार पाँच छः आठ। चलें चार से करने के लिए चौरासी को चेक करो तो चौरासी चार से भाग होता है तो ये भी हो जाएगा, पाँच से भाग नहीं होगा क्योंकि पीछे पाँच नहीं है, दस से भी नहीं होगा क्योंकि पीछे जीरो नहीं है, दो और तीन दोनों से भाग हो रहा है इसलिए छः से भी भाग हो जाएगा। आठ से भाग नहीं होगा क्योंकि पीछे के तीन अंक जांचने हैं जो कि जीरो आठ चार हैं और आठ से भाग नहीं हो रहे तो ये आठ से भाग नहीं होगा। अब बच जाता है ग्यारह का टेस्ट। ग्यारह के लिए बार बार कह रही हूँ, पहला तीसरा पांचवा स्थान जोड़ो, पहला तीसरा और पांचवा कितना आया छः। अब भैया जोड़ लो दूसरा और चौथा नौ, आठ में से नौ में से छः कर लो या छः में से नौ कर लो, तीन आएगा, ग्यारह से भाग नहीं हो रहा तो संख्या भी ग्यारह से भाग नहीं होगी। आगे बढ़ें, दो संख्याएं और रह जाती हैं, पचपन सौ और सात हज़ार नौ सौ बीस। हमें चेक करना है, दो तीन चार छः आठ नौ, दो तीन चार पाँच रह गया बीच में, पाँच छः आठ नौ, और भाई अब ये मुझे इरेज करना पड़ेगा क्योंकि ये पर्दा ना आ जाता है बीच में, अपने आप ही आ जाता है, इसको मैं बुलाती भी नहीं हूँ कि भैया तू आ जा। दो तीन चार पाँच छः आठ नौ दस और ग्यारह। चलें आगे, हम बात कर रहे हैं पचपन सौ की, पीछे जीरो है बिल्कुल भाग होगा, पाँच से भी भाग होगा और दस से भी भाग होगा क्योंकि पीछे जीरो है।
आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना भाई, पीछे के नहीं, इसके दोनों अंक, सारे अंकों को जोड़ो, दस आ रहा है, तीन से भाग नहीं हो रहा, नौ से भी भाग नहीं हो रहा। जो संख्या दो से हो रही है, तीन से नहीं हो रही, तो छः से भी भाग नहीं होगी। अब पीछे के तीन अंक है पाँच सौ, जो कि आठ के पहाड़े में नहीं आते, तो ये संख्या आठ से भी भाग नहीं होगी। ग्यारह से हो जाएगी, क्योंकि ग्यारह पंजे पचपन और डिविजिबिलिटी रूल से आप कर लेना तो हो रही है। चार से भाग नहीं होगी, चार से भाग होगी क्योंकि पीछे के दो अंक चार से भाग हो रहे हैं भैया, ध्यान दे लो इस बात पे। भाई पीछे के दो अंक क्या हैं, दो जीरो दो जीरो चार से भाग होती है, तो ये संख्या भी चार से भाग हो जाएगी। और अब अपना लास्ट पे आ जाओ। लास्ट पे जाने के लिए मैं फटाफट से थोड़ा सा स्पेस को यहाँ से और खाली कर देती हूँ ताकि आपको जल्दी से समझ आ जाए। चलिए बेटा, अगर लेक्चर पसंद आ रहा है, समझ आ रहा है, don't forget to subscribe my channel. चलिए सात हज़ार नौ सौ बीस पीछे जीरो है तो दो से भाग हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। जीरो है इसलिए दस से भी हो जाएगा, जीरो है इसलिए पाँच से भी। पीछे बीस है जो कि चार के पहाड़े में आता है, तो संख्या चार से भी, चार पाँच भी, दो अंक अगर चार से भाग हो रहे हैं लास्ट वाले, तो संख्या भी चार से हो जाएगी। पीछे के तीन अंक ले लो, नौ सौ बीस, नौ सौ बीस आठ से भाग हो रहा है, चेक करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। आठ एकम आठ, नौ में से आठ गए एक, आठ एकम आठ और आठ पाँच चालीस, बिल्कुल तो आठ से भी भाग हो रहा है। क्या इसके अंकों का योग तीन के पहाड़े में और नौ के पहाड़े में आता है? अब हमने ये जांच करनी है, क्या इसके अंकों का योग तीन और नौ के पहाड़े में आता है, ये हमने जांच करनी है। तो अंकों को जोड़ लो, अंकों को जोड़ोगे तो मुजबानी जोड़ो भाई, सात जमा नौ जमा दो, नौ और दो ग्यारह और सात अट्ठारह, बिल्कुल हो रहा है भाई। इसके अंकों का जोड़ आ, कितना आ रहा है, अट्ठारह, अट्ठारह तीन के पहाड़े में आता है तो संख्या तीन से भाग हो जाएगी, अट्ठारह नौ के पहाड़े में आता है तो भाई संख्या नौ से भी भाग हो जाएगी। अब बच गया छः, तो छः के लिए तो बहुत ही आसान है, जो संख्या दो से भाग हो रही है, तीन से हो रही है, तो भैया वो संख्या छः से तो ज़रूर होएगी। बच गया बेटा ग्यारह, ग्यारह के लिए फिर चेक कर लो, जीरो और नौ का जोड़ नौ, सात और दो का जोड़ नौ, दोनों को घटाओ जीरो, ग्यारह से भाग हो रहा है, हाँ तो ये संख्या भी ग्यारह से भाग हो रही है। चलिए मैं उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको समझ आया। अब आगे बढ़ते हैं। विभाज्यता के जांच के नियमों का प्रयोग करके बताओ कि नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं। चलिए देखते हैं फटाफट से। क्या तीन हज़ार दो सौ तिरतालीस नौ से भाग हो रहा है? तो तीन जमा दो जमा चार जमा तीन, तीन और दो पाँच और चार नौ और तीन बारह, बारह नौ के पहाड़े में नहीं आता, इसलिए ये संख्या नौ से भाग नहीं हो रही, तो ये असत्य है, फॉल्स है, भर लेना भाई अपने आप। जो संख्या दो और तीन से भाग होती है क्या वह हमेशा पाँच से भी भाग होती है? असत्य नहीं, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। छः को ले लो, दो से भी भाग हो रही है, तीन से भी, लेकिन पाँच से भाग नहीं होती। आगे बढ़ो। क्या तीन इकतीस हज़ार दो सौ बावन चार से विभाज्य है? पीछे के दो अंक देख लो, बावन अगर ये कहता है क्या इकतीस हज़ार दो सौ बावन चार से विभाज्य है। देखो बेटा, चार से जांच करने के लिए अंतिम दो अंकों को देखना पड़ता है। अंतिम दो अंक है बावन, तेरह चौके बावन, चार के पहाड़े में आ रहा है तो सत्य है। खाली स्थान अपने आप भर लेना, सत्य की जगह सत्य है, सत्य की जगह असत्य है। दस हज़ार आठ सौ चौबीस ग्यारह से विभाज्य है। पहला, तीसरा, पांचवा स्थान जोड़ दो, एक जमा आठ जमा चार, तेरह आ गया। अब आप दूसरा और चौथा स्थान जोड़ दो, जीरो जमा दो, दो आ गया। दोनों को आपस में घटा दो, ग्यारह आ गया। अगर आने वाला उत्तर ग्यारह से भाग हो रहा है तो ये संख्या भी हंड्रेड परसेंट ग्यारह से भाग हो रही है, तो ये बात क्या है हमारी विभाज्य है, तो ये हमारी सत्य है, ट्रू है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौबीस वह सबसे छोटी प्राकृत संख्या है जो दो, तीन और चार से विभाज्य है। वैसे तो ये लघुत्तम समापवर्तक का होता है, दो, तीन और चार का लघुत्तम निकाल लो आप, दो तीन छः, छः चौक चौबीस, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो लघुत्तम कैसे निकालते हैं, बारह होगी वो संख्या, दो एकम दो, तीन, दो दूनी चार, दो एकम दो, तीन यूं का यूं रहेगा, दो एकम दो। देखो दो दूनी चार तीन बारह, बारह वो सबसे छोटी संख्या है जो इन तीनों से भाग हो रही है, तो ये बात असत्य है। क्या अब इस संख्या को पढ़ो भाई सभी बच्चे, एक मिनट के लिए रुक कर संख्या को एक सेकंड दस से दो सेकंड रुक के पढ़ने का अभ्यास किया करो। क्या एक लाख एक दस से विभाज्य नहीं है? बिल्कुल नहीं है, सत्य कह रहा है ये, भाई ये दस से भाग नहीं हो रही क्योंकि इसके पीछे जीरो नहीं है। जो संख्या आठ से विभाज्य होती है वह हमेशा चार से विभाज्य होगी, सत्य है, बिल्कुल सही कह रहा है, क्योंकि जो आठ के पहाड़े में आ रहा है वो चार के पहाड़े में तो ज़रूर आएगा। अब ये कहता है, देखो कितनी बड़ी संख्या है, देखो थोड़ा सा मैं स्क्रीन को और भी बड़ा कर लेती हूँ। अब देखिए, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ पंद्रह करोड़ उनासी लाख बासठ हज़ार नौ सौ अड़सठ आठ से विभाज्य हैं, तो नौ सौ अड़सठ को पकड़ लो। नौ सौ अड़सठ अगर आठ से भाग हो गया तो ये भी हो जाएगी आठ एकम आठ, एक सोलह, आठ दूनी सोलह, ऊपर से उतारा आठ, आठ एकम आठ हो गया भाई, ये तो भाग भाग हो गया, तो हाँ बिल्कुल भाग हो रहा है, सत्य है। अब हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये है विभाज्यता की जांच के नियमों का प्रयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति करो। यदि किसी संख्या के विषम और सम स्थानों के योग का अंतर जीरो है या ग्यारह से विभाज्य है तो वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होती है। ठीक है, यदि किसी संख्या के अंकों का योग तीन से विभाज्य है तो वह संख्या तीन से विभाज्य होती है। योग नौ से विभाज्य है तो संख्या नौ से, चाहे आप तीन भर दो चाहे नौ भर दो, दोनों ठीक है। यदि कोई संख्या पाँच से विभाज्य है तो इकाई का अंक जीरो होगा या पाँच होगा। कोई संख्या दस से विभाज्य है तो उस संख्या का इकाई का अंक हमेशा क्या पाएगा, जीरो पाएगा। यदि कोई संख्या दो और तीन से भाग हो रही है तो छः से भी भाग होती है। चलिए अब आगे चलते हैं। कक्षा आठ में गणित अध्यापक ने बच्चों को बोर्ड की तरफ इशारा करते हुए कहा कि बोर्ड पर लिखी संख्या खाली स्थान सड़सठ चौबीस में रिक्त स्थान पर कौन सा अंक लिखें कि संख्या तीन से भाग हो जाए। क्या हमें एक से अधिक संख्या प्राप्त हो सकती है? देखो टीचर ने ये लिख दिया छः सात दो चार और ये क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आए। <clears throat> अगर किसी संख्या के अंकों का योग तीन से भाग हो तो संख्या तीन से भाग होती है। तो पहले इन अंकों को जोड़ लो, छः जमा सात जमा दो जमा चार, सात और छः तेरह, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस। अब उन्नीस में क्या जोड़ें कि वो तीन से भाग हो जाए, तो एक तो उन्नीस में जोड़ सकते हो दो, उन्नीस में दो जोड़ोगे इक्कीस बनेगा तो यहाँ पर दो आ सकता है, तीन जोड़ोगे तो नहीं आएगा, चार जोड़ोगे तो तेईस आएगा, पाँच जोड़ोगे तो चौबीस, तो चौबीस तीन के पहाड़े में आ रहा है तो यहाँ खाली स्थान की जगह पाँच भी आ सकता है। <clears throat> छः जोड़ोगे तो पच्चीस आएगा, उन्नीस में सात जोड़ोगे तो छब्बीस आएगा, नहीं हो रहा, आठ जोड़ोगे तो सत्ताईस आएगा, तो इसकी जगह आठ भी आ सकता है। ठीक है, नौ जोड़ोगे तो नहीं आएगा। तो तीन उत्तर हमें मिलेंगे कि हम रिक्त स्थान पर दो भी भर सकते हैं, पाँच भी भर सकते हैं और आठ भी भर सकते हैं, यानी कि दो, पाँच और आठ। आगे चलें, ये कहता है निम्नलिखित संख्या में रिक्त स्थान पर एक ऐसा अंक लिखिए कि प्राप्त संख्या ग्यारह से भाग हो जाए। अब ये संख्या है भाई, देखो नाइन टू, एक बार पूरा स्क्रीन खाली करके लिखती हूँ, नाइन टू फिलअप तीन आठ और नौ। मैंने आपको बता रखा है कि पहला, तीसरा और पांचवा का जोड़ कर लो, दो जमा तीन जमा नौ, नौ और तीन बारह और दो चौदह। <clears throat> अब इनको जोड़ो, कितना आ रहा है, नौ और आठ सत्रह, और यहाँ पर क्या आना चाहिए। अब देखो मेरी बात सुनो, हमने ये देखा था कि <clears throat> हमने ये देखा था कि ये जो हरे पेन से मार्क हैं, हरे पेन से जो मार्क हैं इनका जोड़, और मैं कलर चेंज करके मार्क करती हूँ, बल्कि मैं ले लेती हूँ रेड कलर, और ये वाले अंक इनका जोड़ आपस में घटाओ तो या तो जीरो आना चाहिए या ग्यारह के पहाड़े में आना चाहिए। अब मेरी बात ध्यानपूर्वक सुन लो, दो का, तीन का और नौ का जोड़, तीन और दो पाँच और नौ चौदह आ रहा है, ठीक है भाई, दो का, तीन का और नौ का जोड़ चौदह आ रहा है। और अब फिर से मैं एक बार स्क्रीन साफ कर रही हूँ, दो नौ दो खाली स्थान तीन आठ और नौ, नौ का, तीन का और दो का जोड़ आ रहा है चौदह। अब बच जाती हैं ये तीन संख्याएं, नौ, ये बड़ी जल्दी से मोटा हो जाता है, इसको बड़ी जल्दी लगी रहती है, नौ खाली स्थान और आठ। अब खुद देखो कि नौ और आठ का जोड़ ही सत्रह आ गया, तो खाली स्थान में कोई संख्या अगर जीरो भी भरूंगी तो कम से कम सत्रह तो रहेगा, एक भरूंगी तो अट्ठारह रहेगा। सुनना मेरी बात को। तो ऐसी संख्या लाओ कि इन दोनों का अंतर ग्यारह के बराबर आ जाए। अब चौदह में ग्यारह जोड़ूं तो मेरा उत्तर बनता है भैया पच्चीस, सुन लो बात ध्यान से। और सत्रह में आठ जोड़ूं तो मेरा उत्तर बनता है पच्चीस। भाई सत्रह नहीं, सत्रह में से नहीं, ठीक है मेरी बात को सुनो कि अगर देखो इन दो का तो जोड़ सत्रह आ रहा है, अगर मैं इसमें आठ जोड़ दूं तो आ गया पच्चीस, यानी कि दूसरे और चौथे और छठे स्थान का जो उत्तर है वो पच्चीस आ गया। और पच्चीस में से जब मैं चौदह घटाऊंगी तो ग्यारह, ग्यारह के पहाड़े में आता है तो संख्या ग्यारह से भाग आ जाएगी, यानी हमें आठ, यानी कि हमें यहाँ पर आठ भरना है। ठीक है, आपको एक बार मैं क्रॉस चेक करके दिखा देती हूँ। देखो भाई, अगर मैं यहाँ पर आठ भर दूँ, सुनना मेरी बात को ध्यान से तुम, बहुत ही आसान सा सवाल हो जाता है। नौ दो आठ तीन आठ नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो चौदह, नौ और आठ सत्रह, सत्रह और आठ पच्चीस, पच्चीस में से चौदह घटाओ ग्यारह, ग्यारह ग्यारह के पहाड़े में आ रहा है तो ये संख्या भी ग्यारह से भाग हो जाएगी, तो हमारा उत्तर आठ आएगा। अब देखो भाई, ऐसी कितनी, लास्ट प्रश्न है ये, ऐसी कितनी संख्याएं हो सकती हैं जो दो तीन चार पाँच छः आठ नौ दस और ग्यारह सभी से विभाज्य हों। कोई पांच संख्याएं लिखो। पहले हमें इन सब का लघुत्तम समापवर्तक लेना होगा, फिर हम देखेंगे। देखो बेटा, अब एलसीएम आप अपने आप निकाल लेना क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा। मैंने एलसीएम इनका निकाल दिया लघुत्तम समापवर्तक, तो जो इन सभी संख्याओं का एलसीएम है वो तीन हज़ार नौ सौ साठ आएगा।
अर्थात उनतालीस सौ साठ वो पहली संख्या है जो इन सबसे भाग होएगी और ये पांच संख्या पूछ रहा है, तो वो पांचों संख्याएं तीन हज़ार नौ सौ साठ के पहाड़े में आएंगी। पहली हो गई तीन हज़ार नौ सौ साठ, दूसरी हो जाएगी तीन हज़ार नौ सौ साठ को दो से गुणा कर दो, जीरो, दो छिक बारह, दो नीम अट्ठारह और एक उन्नीस, दो तीन छः और एक सात। तीसरी संख्या हो जाएगी तीन हज़ार नौ सौ बीस को तीन से गुणा कर दो, सुन रहे हो मेरी बात को, जीरो तीन छः अट्ठारह, एक तीन नीम सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो तीन तीन नौ और दो ग्यारह। फिर इसी को <clears throat> चार से गुणा कर दो, चार जीरो जीरो, चार छः चौबीस, दो चार नीम छत्तीस और दो अड़तीस, तीन चार तिया बारह और तीन पंद्रह। कैलकुलेशन चेक कर लेना और पाँच से कर दो, पाँच छक्के तीस, तीन पाँच नीम पैंतालीस और तीन अड़तालीस, चार पाँच तीन पंद्रह और चार उन्नीस। तो ये वो पांच संख्याएं हैं जो इन सभी दिए गए नंबरों से पूरी पूरी भाग हो जाएंगी। तो इसी के साथ आपकी उड़ान कार्यपुस्तिका का भी पूरा का पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अगर आपको ये लेक्चर मेरा पसंद आया है, समझ आया है, तो भाई एक काम तो आपने ज़रूर करना है, क्या? चैनल को सब्सक्राइब करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। थैंक।